आप सुन रहे हैं उपन्यास चंद्रकांता, अध्याय चौथा, भाग पांचवा। तो अब तक आपने जाना कि वीरेंद्र सिंह और चंद्रकांता आपस में मिल चुके हैं। मगर सिद्धनाथ योगी बाबा जी ने उनको अच्छे से मिलने भी ना दिया और उनको अपने पास बुलाकर कहा कि जाओ, दिन रहते अपने पिता और कुमारी के पिता को खो में लेकर आओ। तो अब आगे। दिन दोपहर से कुछ ज़्यादा जा चुका था। उस वक्त तक कुमार ने स्नान पूजा कुछ नहीं की थी। लश्कर में जाकर कुमार राजा सुरेंद्र सिंह और महाराज जयसिंह से मिले और सिद्धनाथ योगी का संदेशा दिया। दोनों ने पूछा कि बाबा जी ने तुमको सबसे पहले क्यों बुलाया था? इसके जवाब में जो कुछ मुनासिब समझा, ये कहकर दोनों अपने अपने डेरे में आए और स्नान पूजा करके भोजन किया। राजा सुरेंद्र सिंह तथा महाराज जयसिंह एकांत में बैठकर इस बात की सलाह करने लगे कि हम लोग अपने साथ किस किस को खो के अंदर ले चलें। सुरेंद्र, योगी जी ने कहला भेजा है कि उन्हीं लोगों को अपने साथ खो में लाओ जिनके सामने कुमारी जी आ सके। जयसिंह हाँ हम आप कुमार और तेज सिंह तो ज़रूर ही चलेंगे, बाकी जिस जिसको आप चाहें ले चलें। सुरेंद्र जी, अरे बहुत आदमियों को साथ ले चलने की क्या ज़रूरत है? हाँ अय्यारों को ज़रूर ले चलना चाहिए, क्योंकि इन लोगों में से किसी किस्म का पर्दा नहीं रहता, बल्कि अय्यारों से पर्दा रखना ही मुनासिब नहीं है। जय सिंह, आपका कहना ठीक है, इन अय्यारों के सिवा और कोई इस लायक नहीं कि जिसे अपने साथ खो में हम ले चले। बातचीत और राय पक्की करते हुए दिन थोड़ा सा रह गया। सुरेंद्र सिंह ने तेज सिंह को उसी जगह बुलाकर पूछा, यहाँ से चलकर बाबा जी के पास पहुँचने तक राह में कितनी देर लगती है? तेज सिंह ने जवाब दिया, अगर इधर उधर ख्याल न करके सीधे ही चलें तो पाँच छह घड़ी में उस बाग तक पहुँचेंगे जिसमें बाबा जी रहते हैं। हाँ मगर मेरी राय इस वक्त वहाँ चलने की नहीं है क्योंकि दिन बहुत थोड़ा रह गया है और इस खो में बड़े बेढब रास्ते से चलना होगा। अगर अंधेरा हो गया तो एकदम आगे चल नहीं सकेंगे। कुमारी को देखने के लिए महाराज जयसिंह बहुत घबरा रहे थे, मगर इस वक्त तेज सिंह की राय उनको कबूल करनी पड़ी और दूसरे दिन सुबह को खो में चलने की ठहरी। बहुत सवेरे महाराज जयसिंह, राजा सुरेंद्र सिंह और कुमार अपने कुल अय्यारों को साथ लेकर खो के दरवाजे पर आए। तेज सिंह ने दोनों ताले खोले, जिन्हें देख महाराज जयसिंह और सुरेंद्र सिंह बहुत हैरान हुए। खो के अंदर जाकर तो इन लोगों की और ही कैफियत हो गई। ताजुब भरी निगाहों से चारों तरफ़ देखते और तारीफ़ करते थे। घूम, घुमाते फिराते कई ताजुब की चीज़ों को दिखाते और कुछ हाल समझाते।
सभी को साथ लिए हुए तेज सिंह उस बाग के दरवाजे पर पहुँचे जिसमें सिद्धनाथ जी रहते थे। इन लोगों के पहुँचने के पहले ही से सिद्धनाथ इस्तकबाल यानी कि अगवानी के लिए द्वार पर मौजूद थे। तेज सिंह ने महाराज जयसिंह और सुरेंद्र सिंह को उंगली के इशारे से बताकर कहा, देखिए सिद्धनाथ बाबा दरवाजे पर खड़े हैं। दोनों राजा चाहते थे कि जल्दी से पास पहुंचकर बाबा जी को दंडवत करें, मगर इसके पहले ही बाबा जी ने पुकार कर कहा, खबरदार, मुझे कोई दंडवत ना करना, नहीं तो पछताओगे और मुलाकात भी नहीं होगी। इरादा करते रह गए। किसी की मजाल नहीं हुई कि दंडवत करता। महाराज जयसिंह और राजा सुरेंद्र सिंह हैरान थे कि बाबा जी ने दंडवत करने से क्यों रोका। पास पहुंचकर हाथ मिलाना चाहा, मगर बाबा जी ने इसे भी मंजूर न करके कहा, महाराज, मैं इस लायक नहीं, आपका दर्जा मुझसे बहुत बड़ा है। सुरेंद्र, साधुओं से बढ़कर किसी का दर्जा नहीं हो सकता। बाबा जी बोले, आपका कहना बहुत ठीक है, मगर आपको मालूम नहीं कि मैं किस तरह का साधु हूँ। सुरेंद्र जी, साधु चाहे किसी तरह का हो, पूजने योग्य ही होता है। बाबा जी बोले, किसी तरह का हो, मगर साधु हो तब तो। सुरेंद्र जी तो आप कौन हैं? बाबा जी, कोई भी नहीं। जयसिंह, आपकी बातें ऐसी हैं कुछ समझ ही में नहीं आती और हर बात ताजुब, आश्चर्य, सोच और घबराहट बढ़ाती है। बाबा जी अच्छा आइए इस बाग में चलिए। सभी को अपने साथ लिए सिद्धनाथ बाग के अंदर गए। पाठक घड़ी घड़ी बाग की तारीफ़ करना तथा हर एक गुल, बूटे और पत्तियों की कैफियत लिखना मुझे मंजूर नहीं, क्योंकि इस छोटे से ग्रंथ को शुरू से इस वक्त तक मुक्सर ही में लिखता चला आया हूँ। सिवाय इसके, इसको के बाग को ने बड़े लंबे चौड़े हैं जिनके लिए कई पन्ने कागज़ के बर्बाद किए जाएँ। लेकिन इतना कहना ज़रूरी है कि इसको में जितने बाग हैं, चाहे छोटे भी हों, मगर सभी की सजावट अच्छी है और फूलों के सिवाय पहाड़ी खुशनुमा पत्तियों की बहार कहीं बढ़ी चढ़ी है। महाराज जयसिंह, राजा सुरेंद्र सिंह, कुमार वीरेंद्र सिंह और उनके यारों को साथ लिए घूमते हुए बाबा जी उसी दीवान खाने में पहुँचे जिसमें कुमारी का दरबार कुमार ने देखा था। बल्कि ऐसा क्यों नहीं कहते कि अभी कल ही जिस कमरे में कुमार खास कुमारी चंद्रकांता से मिले थे। जिस तरह की सजावट आज इस दीवान खाने की है, इसके पहले कुमार ने नहीं देखी थी। बीच में एक कीमती गद्दी बिछी हुई थी। बाबा जी ने उसी पर राजा सुरेंद्र सिंह, महाराज जय सिंह और कुंवर वीरेंद्र सिंह को बिठाकर उनके दोनों तरफ़ दर्जे ब दर्जे अय्यारों को बैठाया और आप भी उन्हीं लोगों के सामने एक मृगशाला पर बैठ गए जो पहले ही बिछा हुआ था। इसके बाद बातचीत होने लगी। बाबा जी, आप लोग कुशल से तो हैं? दोनों राजा, आपकी कृपा से बहुत आनंद है और आज तो आपसे मिलकर बहुत ही प्रसन्नता हुई। बाबा जी, आप लोगों को यहाँ तक आने में कोई तकलीफ़ हुई उसे माफ़ कीजिएगा। जय सिंह, यहाँ आने के ख्याल ही से हम लोगों की तकलीफ़ जाती रही। आपकी कृपा ना होती और यहाँ तक आने की नौबत ना पहुँचती तो ना मालूम कब तक कुमारी चंद्रकांता के वियोग का दुख हम लोगों को सहना पड़ता। बाबा जी, अब कुमारी की तलाश में आप लोग तकलीफ़ नहीं उठाएँगे। जय सिंह हाँ आशा है कि आज आपकी कृपा से कुमारी को ज़रूर देखेंगे। बाबा जी बोले, शायद किसी वजह से अगर आज कुमारी को ना देख सके तो कल ज़रूर आप लोग उससे मिलेंगे। इस वक्त आप लोग स्नान पूजा से छुट्टी पाकर कुछ भोजन कर लें, तब हमारे आपके बीच बातचीत होगी। बाबा जी ने एक लौंडी को बुलाकर कहा, हमारे मेहमान लोगों के नहाने का सामान उस बाग में दुरुस्त करो जिसमें बावड़ी है। बाबा जी सभी को लिए उस बाग में गए, जिसमें बावड़ी थी। उसी में सभी ने स्नान किया और उत्तर तरफ़ वाले दालान में भोजन करने के बाद उस कमरे में बैठे, जिसमें कुंवर वीरेंद्र सिंह की आँख खुली थी। आज भी वह कमरा वैसा ही सजा हुआ है, जैसा पहले दिन कुमार ने देखा था। हाँ इतना फ़र्क है कि आज कुमारी चंद्रकांता की तस्वीर उसमें नहीं है। जब सब लोग निश्चित होकर बैठ गए, तब राजा सुरेंद्र सिंह ने सिद्धनाथ योगी से पूछा, ये खूबसूरत पहाड़ी जिसमें छोटे छोटे कई बाग हैं हमारे ही इलाके में है, मगर आज तक कभी इसे देखने की नौबत नहीं पहुँची। क्या इस बाग से ऊपर ही ऊपर कोई और रास्ता भी बाहर जाने का है? बाबा जी बोले हाँ इसकी राह गुप्त होने के सबब से यहाँ कोई आ नहीं सकता था। हाँ जिसे इस छोटे से तिलिस्म की कुछ खबर है, वह शायद आ सके। एक रास्ता तो इसका वही है जिससे आप आए हैं। दूसरी राह बाहर आने जाने की इस बाग में से है, लेकिन वह उससे भी ज़्यादा छिपी हुई है। सुरेंद्र जी आप कब से इस पहाड़ी में रह रहे हैं? बाबा जी, मैं बहुत थोड़े दिनों से इस खो में आया हूँ, सो भी अपनी खुशी से नहीं आया, मालिक के काम से आया हूँ। सुरेंद्र जी बोले, आप किसके नौकर हैं? बाबा जी बोले, ये भी आपको बहुत जल्द मालूम हो जाएगा। जैसे महाराजा की जुबानी मालूम होता है कि ये दिलचस्प पहाड़ी चाहे इनके राज्य में हो, मगर इन्हें इसकी खबर नहीं, और ये जगह भी ऐसी नहीं मालूम होती जिसका कोई मालिक ना हो। आप यहाँ के रहने वाले नहीं हैं तो इस दिलचस्प पहाड़ी और सुंदर सुंदर मकानों और बगीचों का मालिक कौन है? महाराज जयसिंह की बात का जवाब अभी सिद्धनाथ बाबा ने नहीं दिया था कि सामने से वन कन्या आती दिखाई पड़ी। दोनों बगल उसकी दो सखियाँ और पीछे पीछे दस पंद्रह लौंडियाँ भी भीड़ में थी। बाबा जी, इस जगह की मालकिन ये वन कन्या है। सिद्धनाथ बाबा की बात सुनकर दोनों महाराज और अय्यार लोग ताज्जुब से वन कन्या की तरफ़ देखने लगे। इस वक्त कुंवर वीरेंद्र सिंह और तेज सिंह भी हैरान हो वन कन्या की तरफ़ देख रहे थे। सिद्धनाथ की जुबानी ये सुनकर कि इस जगह की मालिक यही है, कुमार और तेज सिंह को पिछली बातें याद आ गई। कुंवर वीरेंद्र सिंह से नीचा कर सोचने लगे कि बेशक कुमारी चंद्रकांता इसी वन कन्या की कैद में है। वे बेचारी तिलिस्म की राह से आकर जब इस खो में फंसी, तब इन्होंने कैद कर लिया। तभी तो इस ज़ोर की खत लिखा था कि बिना हमारी मदद के तुम कुमारी चंद्रकांता को नहीं देख सकते। और उस दिन सिद्धनाथ बाबा ने भी यही कहा था कि जब तक ये नहीं चाहेगी, तब तक चंद्रकांता से तुमसे मुलाकात नहीं होगी।
बेशक कुमारी को इसी ने कैद किया है। हम इसे अपना दोस्त कभी नहीं कह सकते, बल्कि यह तो हमारी दुश्मन है, क्योंकि इसने बेफायदे कुमारी चंद्रकांता को कैद करके तकलीफ़ में डाला और हम लोगों को भी परेशान किया। नीचे मुँह किए हुए किसी कसम के बातें सोचते सोचते कुमार को गुस्सा चढ़ाया और उन्होंने सिर उठाकर वनकन्या की तरफ़ देखा। कुमार के दिल में चंद्रकांता की मोहब्बत चाहे कितनी ही ज़्यादा हो, मगर वनकन्या की मोहब्बत भी तो कम ना थी। हाँ इतना फ़र्क ज़रूर था कि जिस वक्त कुमारी चंद्रकांता की याद में मगन होते थे, उस वक्त वनकन्या का ख्याल भी जी में नहीं आता था। मगर सूरत देखने से मोहब्बत की मज़बूत फांसे गले में पड़ जाती हैं। इस वक्त भी इनकी यही दशा हुई। ये सोचकर कि कुमारी को इसने कैद किया है, एकदम गुस्सा चढ़ाया, मगर कब तक? जब तक कि ज़मीन की तरफ़ देखकर सोचते रहे, जहाँ से उठाकर वनकन्या की तरफ़ देखा, गुस्सा बिल्कुल जाता रहा, ख्याल ही दूर हो गए। पहले कुछ सोचा था, अब कुछ और ही सोचने लगे। नहीं नहीं, ये बेचारी हमारी दुश्मन नहीं है। राम राम, ना मालूम क्यों ऐसा ख्याल मेरे दिल में आ गया। इससे बढ़कर कर, बढ़कर मेरे लिए कोई दोस्त दिखाई नहीं देता। अगर ये हमारी मदद नहीं करती तो तिलिस्म का टूटना तो मुश्किल ही हो जाता। कुमारी के मिलने की उम्मीद जाती रहती, बल्कि मैं खुद दुश्मनों के हाथ पड़ ही जाता। कुमार क्या सभी के ही दिल में एकदम ये बात पैदा हुई कि इस बाग और पहाड़ी की मालिक अगर ये है तो इसी ने कुमारी को भी कैद कर रखा होगा। आखिर महाराज जयसिंह से रहा ना क्या? सिद्धनाथ की तरफ़ देखकर पूछा, बेचारी चंद्रकांता इस खो में फंसकर इन्हीं की कैद में पड़ गई होगी। बाबा जी नहीं, जिस वक्त कुमारी चंद्रकांता इस खो में फंसी थी, उस वक्त यहाँ का मालिक कोई ना था। उसके बाद ये पहाड़ी, बाग और मकान इनको मिला है। सिद्धनाथ बाबा की इस दूसरी बात ने और भ्रम में डाल दिया। यहाँ तक कि कुमार का जी घबराने लगा। अगर महाराज जयसिंह और सुरेंद्र सिंह यहाँ ना होते तो ज़रूर कुमार चिल्ला उठते। मगर नहीं, शर्म ने मुँह बंद कर दिया और गंभीरता ने दोनों मोड़ों पर हाथ धरकर नीचे की तरफ़ दबाया। महाराज जयसिंह और सुरेंद्र सिंह से रहा ना गया। सिद्धनाथ की तरफ़ देखा और गिड़गिड़ा कर बोले, आप कृपा करके पेचीदी बातों को छोड़ दीजिए और साफ़ कहिए कि लड़की जो सामने खड़ी है कौन है? ये पहाड़ी इसे किसने दी और चंद्रकांता हमारी कहाँ है? महाराज जयसिंह और सुरेंद्र सिंह की बात सुनकर बाबा जी मुस्कुराने लगे और वनकन्या की तरफ़ देख इशारे से उसे अपने पास बुलाया। वनकन्या अपनी अगल बगल वाली दोनों सखियों को, जिनमें से एक की पोशाक सुर्ख थी और दूसरे की सबज थी, साथ लिए हुए सिद्धनाथ के पास आई। बाबा जी ने उसके चेहरे पर से एक झिल्ली जैसी कोई चीज़ तो तमाम चेहरे के साथ चिपकी हुई थी, खींच ली और हाथ पकड़ के महाराज जयसिंह के पैर पर डाल दिया और कहा, लीजिए, यही है आपकी चंद्रकांता।
चेहरे पर की झिल्ली उतर जाने से सबों ने कुमारी चंद्रकांता को पहचान लिया। महाराज जयसिंह पैर से उसका सिर उठाकर देर तक अपनी छाती से लगाए रहे और खुशी से गदगद हो गए। सिद्धनाथ योगी ने उसकी दोनों सखियों के मुँह पर से भी झिल्ली उतार दी। लाल पोशाक वाली चपला और सब्ज पोशाक वाली चंपा साफ़ पहचानी गई। मारे खुशी के सबों का चेहरा चमक उठा। आज किसी खुशी कभी किसी ने नहीं पाई थी। महाराज जयसिंह के इशारे से कुमारी चंद्रकांता ने राजा सुरेंद्र सिंह के पैर पर सिर रखा। उन्होंने उसका सिर उठाकर चूम लिया। घंटों तक मारे खुशी के सभी की अजब हालत रही। कुंवर वीरेंद्र सिंह की दशा तो लिखनी ही मुश्किल है। अगर सिद्धनाथ योगी इनको पहले ही कुमारी से ना मिलाए रहते तो इस समय इनको शर्म और हया कभी ना दबा सकती। ज़रूर कोई बेअदबी हो ही जाती। महाराज जयसिंह की तरफ़ देखकर सिद्धनाथ बाबा बोले, आप कुमारी को हुक्म दीजिए कि अपनी सखियों के साथ घूमे फिरे या दूसरे कमरे में चली जाए और आप लोग इस पहाड़ी और कुमारी का विचित्र हाल मुझसे सुने। जय सिंह बहुत दिनों के बाद इसकी सूरत देखी है, अब कैसे अपने से अलग करूँ? कहीं ऐसा ना हो कि फिर कोई आफत आए और इसको देखना मुश्किल हो जाए। बाबा जी, नहीं नहीं, अब ये आपसे अलग नहीं हो सकती। जय सिंह खैर, जो हो इसे मुझसे अलग मत कीजिए और कृपा करके इसका हाल शुरू से कहिए। बाबा जी अच्छा जैसी आपकी मर्ज़ी। महाराज जयसिंह और सुरेंद्र सिंह के पूछने पर सिद्धनाथ बाबा ने इस दिलचस्प पहाड़ी और कुमारी चंद्रकांता का हाल कहना शुरू किया। बाबा जी बोले, मुझे मालूम था कि यह पहाड़ी एक छोटा सा तिलिस्म है और चुनारगढ़ के इलाके में कोई भी तिलिस्म है। जिसके हाथ से वह तिलिस्म टूटेगा, उसकी शादी जिसके साथ होगी, उसी के दहेज के सामान पर यह तिलिस्म बंधा है और शादी होने के पहले ही वह इसकी मालिक होगी। सुरेंद्र जी बोले, पहले ये बताइए कि तिलिस्म किसे कहते हैं और वह कैसे बनाया जाता है? बाबा जी बोले, तिलिस्म वही शख्स तैयार कराता है जिसके पास बहुत माल खजाना हो और वारिस ना हो। तब वह अच्छे अच्छे ज्योतिषी और नजूमियों से दरियाफ्त करता है कि उसके या उसके भाइयों के खानदान में कभी कोई प्रतापी या लायक पैदा होगा या नहीं। आखिर ज्योतिषी या नजूमी इस बात का पता देते हैं कि इतने दिनों के बाद आपके खानदान में एक लड़का प्रतापी होगा, बल्कि उसकी एक जन्म पत्री लिखकर तैयार कर देते हैं। उसी के नाम से खजाना और अच्छी अच्छी कीमती चीज़ों को रखकर उस पर तिलिस्म बांधते हैं। आजकल तो तिलिस्म बांधने का ये कायदा है कि थोड़ा बहुत खजाना रखकर उसकी हिफाजत के लिए दो एक बलि दे देते हैं। वे प्रेत या सांप होकर उसकी हिफाजत करता है और कहे हुए आदमी के सिवाय दूसरे को एक पैसा लेने नहीं देता, मगर पहले ये कायदा नहीं था।
पुराने जमाने के राजाओं को जब तिलिस्म बांधने की ज़रूरत पड़ती थी तो बड़े बड़े ज्योतिषी, नजूमी, वैद्य, कारीगर और तांत्रिक लोग इकट्ठे किए जाते थे। उन्हीं लोगों के कहे मुताबिक तिलिस्म बांधने के लिए ज़मीन खोदी जाती थी। उसी ज़मीन के अंदर खजाना रखकर ऊपर तिलिस्मी इमारत बनाई जाती थी। उसमें ज्योतिषी, नजूमी, वैद्य, कारीगर और तांत्रिक लोग अपनी ताकत के मुताबिक उसके छिपाने की बंदिश करते थे, मगर साथ ही उसके उस आदमी के नक्षत्र और ग्रहों का भी ख्याल रखते थे, जिसके लिए वह खजाना रखा जाता था। कुंवर वीरेंद्र सिंह ने एक छोटा सा तिलिस्म तोड़ा है। उनकी जुबानी आप वहाँ का हाल सुनिए और हर एक बात को खूब गौर से सोचिए तो आप ही मालूम हो जाएगा कि ज्योतिषी, नजूमी, कारीगर और दर्शन शास्त्र के जानने वाले क्या काम कर सकते थे। जयसिंह बोले, खैर, इसका हाल कुछ कुछ मालूम हो गया, बाकी कुमार की जुबानी तिलिस्म का हाल सुनने और गौर करने से मालूम हो जाएगा। अब आप इस पहाड़ी और मेरी लड़की का हाल कहिए और ये भी कहिए कि महाराज शिवदत्त इस खो से क्यों कैसे निकल भागे और क्यों कर कैसे कैद हो गए। बाबा जी बोले, सुनिए, मैं बिल्कुल हाल आपसे कहता हूँ। जब कुमारी चंद्रकांता चुनारगढ़ के तिलिस्म में फंसकर इस खो में आई तो दो दिनों तक तो इस बेचारी ने तकलीफ़ से काटे। तीसरे रोज खबर लगने पर मैं यहाँ पहुँचा और कुमारी को उस जगह से छुड़ाया जहाँ वह फंसी हुई थी और जिसको मैं आप लोगों को अभी दिखाऊँगा। सुरेंद्र जी बोले, सुनते हैं तिलिस्म तोड़ने में ताकत की भी ज़रूरत पड़ती है। बाबा जी बोले हाँ ये ठीक है, मगर इस तिलिस्म में कुमारी को कुछ भी तकलीफ़ नहीं हुई और न ताकत की ज़रूरत पड़ी, क्योंकि इसका लगाव उस तिलिस्म से था जिसे कुमार ने तोड़ा है। वह तिलिस्म या उसके कुछ हिस्से अगर ना टूटते तो ये तिलिस्म भी ना खुलता। कुमार बोले, आपने ये तो कहा ही नहीं कि कुमारी के पास किस राह से पहुँचे। हम लोग जब इस खो में आए थे और कुमारी को बेबस देखा था, तब बहुत सोचने पर भी कोई तरकीब ऐसी नहीं मिली थी जिससे कुमारी के पास पहुंचकर इन्हें उस बला से छुड़ाते। तो बाबा जी बोले, सिर्फ़ सोचने से तिलिस्म का हाल नहीं मालूम हो सकता। मैं भी सुन चुका था कि इस खो में कुमारी चंद्रकांता फंस पड़ी हैं और आप छुड़ाने की फ़िक्र कर रहे हैं, मगर कुछ बन नहीं पड़ता। मैं यहाँ पहुंचकर कुमारी को छुड़ा सकता था, लेकिन ये मुझे मंजूर नहीं था। मैं चाहता था कि यहाँ का माल असबाब कुमारी के हाथ लगे। कुमार, आप योगी हैं, योग बल से इस जगह पहुँच सकते हैं, मगर मैं क्या कर सकता था? बाबा जी बोले, आप लोग इस बात को बिल्कुल मत सोचिए कि मैं एक योगी हूँ, जो काम आदमी के या अय्यारों के किए नहीं हो सकता, उसे मैं भी नहीं कर सकता। जिस राह से कुमारी के पास पहुँचा हूँ मैं और जो जो किया सो कहता हूँ, सुनिए। पहले इस खो का दरवाज़ा खोल मैं इसके अंदर पहुँचा और पहाड़ी के ऊपर एक दर्रे में बेचारी चंद्रकांता को बेबस पड़े हुए देखा।
अपने गुरु से मैंने सुन चुका था कि इस खो में कई छोटे छोटे बाग हैं, जिनका रास्ता उस चश्मे में से है जो खो में बह रहा है। खो के अंदर जाने पर आप लोगों ने उसे ज़रूर देखा होगा, क्योंकि खो में उस चश्मे की खूबसूरती भी देखने के काबिल है। सिद्धनाथ की इतनी बात सुनकर सभी ने हाँ हाँ कहकर सिर हिलाया। इसके बाद सिद्धनाथ योगी ने फिर कहना शुरू किया। फिर मैं लंगोटी बांधकर चश्मे में उतर गया और इधर से उधर से उधर से इधर घूमने लगा। एकाएक पूरब तरफ़ जल के अंदर एक छोटा सा दरवाज़ा मालूम हुआ। गोता लगाकर उसके अंदर घुसा। आठ दस हाथ तक दरबार जल मिला। इसके बाद धीरे धीरे जल कम होने लगा। यहाँ तक कि कमर तक जल पहुँचा। तब मालूम पड़ा कि कोई सुरंग है, जिसमें चढ़ाई के तौर पर ऊँचे की तरफ़ चला जा रहा हूँ। आधा घंटा चलने के बाद मैंने अपने को इस बाग में पश्चिम और उत्तर के कोण में पाया और घूमता फिरता इस कमरे में पहुँचा। ये देखिए, दीवार में जो अलमारी है, असल में वह अलमारी नहीं, दरवाज़ा है। लात मारने से खुल जाता है। मैंने लात मारकर यह दरवाज़ा खोला और इसके अंदर घुसा। भीतर बिल्कुल अंधकार था। लगभग 200 कदम जाने के बाद दीवार मिली। इसी तरह यहाँ भी लात मारकर दरवाज़ा खोला और ठीक उसी जगह पहुँचा जहाँ कुमारी चंद्रकांता और चपला बेबस पड़ी रो रही थी। मेरे बगल से ही एक दूसरा रास्ता उस चुनारगढ़ वाले तिलिस्म को गया था, जिसके एक टुकड़े को कुमार ने तोड़ा है। मुझे देखते ही ये दोनों घबरा गई। मैंने कहा, तुम लोग डरो मत, मैं तुम दोनों को छुड़ाने आया हूँ। यह कहकर जिस राह से मैं गया था, उसी राह से कुमारी चंद्रकांता और चपला को साथ ले इस बाग में लौट आया हूँ। इतना हाल, इतनी कैफियत, इतना रास्ता तो मैं जानता था। इससे ज़्यादा इस खो का हाल मुझे कुछ भी मालूम नहीं था। कुमारी और चपला को खो के बाहर कर देना या घर पहुँचा देना मेरे लिए कोई बड़ी बात तो थी नहीं, मगर मुझको ये मंजूर भी नहीं था कि ये छोटा सा तिलिस्म कुमारी के हाथ से टूटे और यहाँ का माल असबाब इनके हाथ लगे। मैं क्या सभी कोई इस बात को जानते होंगे और सबों को यकीन होगा कुमारी चंद्रकांता को इस कैद से छुड़ाने के लिए ही कुमार चुनारगढ़ वाले तिलिस्म को तोड़ रहे थे। माल खजाने की इनको लालच नहीं थी। अगर मैं कुमारी को यहाँ से निकाल कर आपके पास पहुँचा देता तो कुमार उस तिलिस्म को तोड़ना बंद कर देते और वहाँ का खजाना भी यूँ ही रह जाता। हाँ, मैं आप लोगों की बढ़ती चाहने वाला हूँ। मुझे यह कम मंजूर हो सकता था इतना माल असबाब बर्बाद हो जाए और कुमार या कुमारी चंद्रकांता को ना मिले। मैंने अपने जी का हाल कुमारी और चपला से कहा और ये भी कहा कि अगर मेरी बात नहीं मानोगी तो तुम्हें इसी बाग में छोड़कर मैं चला जाऊँगा। आखिर लाचार होकर कुमारी ने मेरी बात मंजूर की और कसम खाई कि मेरे कहने के खिलाफ कोई काम ही नहीं करेंगी। मुझे ये तो मालूम ही ना था कि यहाँ का माल असबाब क्यों कर कैसे हाथ लगेगा और इस खजाने की ताली कहाँ है। मगर ये यकीन हो गया कि कुमारी ज़रूर इस तिलिस्म की मालिकिन होंगी। इसी फिक्र में दो रोज तक परेशान रहा। इन बागीचों की हालत बिल्कुल खराब थी, मगर दो चार फलों के पेड़ ऐसे थे कि हम तीनों ने तकलीफ़ न पाई।
तीसरे दिन पूर्णिमा थी, मैं उस बावड़े के किनारे बैठा कुछ सोच रहा था। कुमारी और चपला इधर उधर टहल रही थी। इतने में चपला दौड़ी हुई मेरे पास आई और बोली, जल्दी चलिए, इस बाग में एक ताजुब की बात दिखाई पड़ी है। मैं सुनते ही खड़ा हुआ और चपला के साथ वहाँ गया, जहाँ कुमारी चंद्रकांता पूरब की दीवार तले खड़ी गौर से कुछ देख रही थी। मुझे देखते ही कुमारी ने कहा, बाबा जी, देखिए इस दीवार की जड़ में एक सुराख है, जिसमें से सफ़ेद रंग की बड़ी बड़ी चींटियाँ निकल रही हैं। ये क्या मामला है? मैंने अपने उस्ताद से सुना था कि सफ़ेद चींटियाँ जहाँ नज़र पड़े, समझना कि वहाँ ज़रूर कोई खजाना या खजाने की ताली है। ये ख्याल करके मैंने अपनी कमर से खंजर निकाल कर कुमारी के हाथ में दे दिया और कहा कि तुम इस ज़मीन को खोदो। अस्तु मेरे कहे मुताबिक कुमारी ने उस ज़मीन को खोदा। हाथ ही भर के बाद कांच की छोटी सी हांडी निकली, जिसका मुँह बंद था। कुमारी के ही हाथ से वह हांडी मैंने तुड़वाई। उसके भीतर किसी किस्म का तेल भरा हुआ था, जो हांडी टूटते ही बह गया और ताली का एक गुच्छा उसके अंदर से मिला, जिसे पाकर मैं बहुत खुश हुआ। दूसरे दिन कुमारी चंद्रकांता के हाथ में ताली का गुच्छा देकर मैंने कहा, चारों तरफ़ घूम घूम कर देखो, जहाँ ताला नज़र पड़े, इन तालियों में से किसी ताली को लगाकर खोलो, मैं भी तुम्हारे साथ चलता हूँ। मुख्तसर ही मैं बयान करके इस बात को खत्म करता हूँ। उस गुच्छे में तीस तालियाँ थी, कई दिनों में खोजकर हम लोगों ने तीसों ताले खोले। तीन दरवाजे तो ऐसे मिले जिनसे हम लोग ऊपर ऊपर इस तिलिस्म के बाहर हो जाएँ। चार बाग और तेईस कोठरियाँ, असबाब और खजाने की निकली, जिसमें हर एक किस्म का अमीरी।